तो क्लास, अब हम यहाँ पर सीखेंगे हमारे दूसरे लर्निंग ऑब्जेक्टिव के बारे में, जिसका नाम है द टिश्यू सिस्टम. तो इस टॉपिक को समझने से पहले हम यहाँ पर एक Recall Test करेंगे, ताकि अभी तक आपने जितनी भी चीज़ों को सीखा है उन्हें आप इस Recall Test के थ्रू रिवाइज या रिकॉल कर सकें और अपनी परफॉर्मेंस को पहचान पाएँ। तो हमारे क्वेश्चंस हैं ये। आपको इन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ना है, सॉल्व करना है और इनका आंसर कॉपी में नोट डाउन करना है। और इसके लिए हम यहाँ पर वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर दो और क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं। आपको इन क्वेश्चंस को भी अच्छे से पढ़ना है, सॉल्व करना है और इनका आंसर कॉपी में नोट डाउन करना है। और इसके लिए भी हम यहाँ पर वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज करेंगे। तो बच्चों, इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के बाद अब आंसर्स मैच कर लेते हैं। तो जो आंसर्स यहाँ पर दिए गए हैं वो हैं ये: solution one D, solution two A, solution three A, solution four B and solution five C.